हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? मैं उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे। दोस्तों, यहाँ पर bitcoin दोबारे से 26 और सत्ताईस हज़ार डॉलर के बीच में अटक गया है। उसके बारे में तो हम आपको बताएंगे ही, लेकिन यहाँ पर तीन ऐसे कॉइन भी आपके साथ में शेयर करेंगे जो एक अपनी सपोर्ट पर हैं और यहाँ से पूरे चांसेस हैं कि आने वाले टाइम के अंदर वो एक अच्छा रिटर्न आपको देके जा सकते हैं। Agix आपको याद है ना, हमने शेयर किया था लगभग पाँच छः दिन पहले और उम्मीद करता हूँ तीस परसेंट से ज़्यादा के प्रॉफिट में होंगे। तो अच्छे कॉइन अगर आपको सपोर्ट पे मिलते हैं, एक अच्छे लेवल पे मिलते हैं, तो चांसेस ज़्यादा बढ़ जाते हैं, रिस्क कम होता है। तो ऐसे ही तीन कॉइन आज भी हम आपके साथ में शेयर करेंगे और उसके बारे में बताएंगे, bitcoin की अपडेट देंगे। लेकिन एक और बड़ा कंसर्न है, Exchanges ने तो हालत हमें पता ही है, लोग Exchanges पे रखना नहीं चाहते क्योंकि हमने देखा है कि Exchanges कई बार डूबते हैं। एफटीएक्स के बाद में लोगों का भरोसा उठ गया है। तो फिर उन्होंने ऑप्शन ढूंढे कि हम जो है अपने ऑनलाइन वॉलेट में रखें, लेकिन ऑनलाइन वॉलेट में मोबाइल हैक हो गया तो दिक्कत है, या आपका लैपटॉप हैक हो गया तो दिक्कत है। फिर लोगों ने सोचा चलो हम hardware wallet में रखते हैं और यहाँ पर दो तीन ऑप्शन निकल के आते हैं, जैसे कि ट्रेजर हो गया, Ledger हो गया। लेकिन Ledger की बात करते हैं, उसके अंदर एक बड़ी controversy निकल के आ रही है कि आप जो है Ledger का जो सीड होता है ना, आपके लिए बैकअप फ्रेज जिसे कहते हैं, बारह चौबीस वर्ड होते हैं, उनको आप तीन डिफरेंट डिफरेंट जगह पे स्टोर कर सकते हो ऑनलाइन एनस्क्रिप्ट करके। लेकिन यहाँ पर इसके लिए एक बवाल उठ गया है और लोगों को डर लगने लगा है कि क्या हमारा Ledger safe है, क्योंकि बहुत सारे लोगों ने वीडियोस बनाई, बहुत सारे आर्टिकल बनाए कि भैया अगर बैकअप सीड अगर कहीं इधर उधर हो गई या वहाँ से हैक हो गई, एक थर्ड पार्टी को अगर आप दे रहे हो उसके राइट कि वो स्टोर कर सकते हैं आपके, तो भैया मेरा करोड़ों रुपए अगर उसके अंदर होगा तो उसका क्या होगा। उसके बारे में भी आज हम आपको क्लैरिटी देंगे और कितने safe हैं ये hardware wallet उसके बारे में भी आज हम आपको बताने वाले हैं। <clears throat> तो दोस्तों उम्मीद करूंगा हर बार की तरह आप वीडियो को लाइक ज़रूर करके जाएंगे, अपना प्यार यहाँ पर ज़रूर हमें दिखाएंगे। <clears throat> सबसे पहले hardware wallets की ही बात कर लेते हैं क्योंकि एक इम्पॉर्टेंट कंसर्न है। अब बहुत सारे लोग जो ऑनलाइन वॉलेट नहीं यूज़ करते हैं, ऑन hardware wallet ला के रखे हुए हैं। देखो यहाँ पर तीन कैटेगरी होती है। अगर आप ट्रेडिंग कर रहे हो, सबसे पहले इन चीज़ों को समझिएगा। अगर आप ट्रेडिंग कर रहे हो तो चलो आपने एक्सचेंज पे रखा हुआ है, समझ में आता है, लेकिन अगर आपने होल्ड किया हुआ है तो Exchanges पे कभी भी एडवाइजेबल नहीं होता कि आपको होल्ड करना चाहिए।
तो यहाँ पे हमें करना क्या चाहिए? तो हमारे पास दो ऑप्शन है। लोग क्या करते हैं कि एक ऐसा मोबाइल ले लेते हैं जिसको वो यूज़ नहीं करते हैं, बस जो है cryptocurrency को ट्रांसफ़र करने के लिए यूज़ करते हैं और ख़ासकर वो आईफोन रखते हैं, उसके अंदर कहते हैं वायरस थोड़े कम आते हैं, लेकिन वो सिस्टम होता है ऑनलाइन ही आपका वॉलेट रहता है। अब कई लोग नॉर्मली जो आम अपने फ़ोन के अंदर यूज़ करते हैं, कई लोग ऐसे भी करते हैं बचने के लिए कि चलो एक एक्स्ट्रा फ़ोन ले लिया, कोई बात नहीं, उसके अंदर हमने स्टोर कर लिया और हम उसके अंदर कोई भी फालतू की वेबसाइट नहीं खोलते, सिर्फ cryptocurrency ट्रांसफ़र करने के लिए उसको यूज़ करते हैं। ये भी एक safe जो है केस हो सकता है, लेकिन इतना safe नहीं है जितना hardware wallet को। यानी कि एक्सचेंज से बेटर है ऑनलाइन वॉलेट। ऑनलाइन वॉलेट में भी आपको देखना है, अगर हैक हो गया या आपका डेस्कटॉप या मोबाइल हैक हो गया तो क्या करोगे? तो इससे बेटर ऑप्शन कहा जाता है, फिर वो आता है hardware wallets का। अब hardware wallet के अंदर क्या होता है कि जब तक आप बटन नहीं दबाओगे या ऑनलाइन कनेक्ट नहीं करोगे, आपकी cryptocurrency या आपके जो 12 या 24 बैकअप फ्रेज होते हैं, वर्ड होते हैं, वो किसी के हाथ नहीं लग जाते, आपकी cryptocurrency को कोई नहीं यहाँ पे चुरा सकता। ये बात आपको पता होगा। सेम ऑनलाइन के अंदर भी ऐसे ही होता है, लेकिन ऑनलाइन के अंदर अगर मोबाइल हैक हो गया तो वो अब कंट्रोल करता है तो आप वहाँ ट्रांसफ़र कर सकते हो, लेकिन अगर ऑफलाइन रहेगी तो वो हैक ही नहीं होगा, ये ऑप्शन होता है। कई बार हमने ऐसे केस भी देखे हैं और कई बहुत बड़े-बड़े केस निकल के आए कि करोड़ों अरबों रुपए किसी के bitcoin hardware wallet में रखे हुए थे, या वो भूल गए या वो खो गए या उनकी मृत्यु हो गई, उनकी फैमिली वालों को रिकवर नहीं हो पाए। तो सबसे पहले आपको ये एडवाइस है कि अगर आप कुछ भी ऐसा करते हो, hardware wallet रखते हो या अपने पासवर्ड कम से कम अपने लाइफ पार्टनर या अपनी फैमिली में बता के रखिएगा, मैं ऐसी ऐसी चीज़ें करता हूँ और ये ये अगर कुछ हो जाता है, भगवान ना करे या कभी ऐसा हो, अगर कुछ हो जाता है तो भैया ये ऐसे ऐसे आपको रिकवर करना है, सिखा दीजिएगा, किसी और पे भरोसा मत कीजिएगा। और अपने जो बैकअप फ्रेज हैं उसको आप कहते हैं ना, एक स्टील की प्लेट्स आती हैं, उसके ऊपर भी गोद सकते हो, आजकल तो आने लगी हैं स्टील की प्लेट, उस पर आप लगा सकते हो, या ऐसी जगह रखो जहाँ पे भूकंप आ जाए या आग लग जाए तो कम, और आपने याद नहीं कर रखा, क्योंकि याद करना बड़ा मुश्किल हो जाता है, कई लोग याद भी कर लेते हैं लेकिन एक भी वर्ड इधर उधर हो गया तो गड़बड़, तो भूकंप आ गया, कुछ भी हो गया तो उसको आप safe रख सकें। ये सारी चीज़ें कि सेफ्टी कंसर्न है। लेकिन एक और बड़ी चीज़ निकल के आई कि hardware wallet, खासकर Ledger की बात, बात करते हैं, एक कंट्रोवर्शियल update उन्होंने किया है कि आप जो है अपना रिकवर, जैसे मैंने बताया ना कि कई बार ऐसा हो जाता है लोग भूल जाते हैं या कोई रिकवर नहीं कर पाता, तो उन्होंने क्या किया है, थर्ड एट पार्टी को जो है तीन जगह पे डिफरेंट एनक्रिप्ट करके आप अपने जो है सीड्स को रख सकते हो, यानी कि बैकअप फ्रेज को रख सकते हो। अब उसके लिए कुछ सर्टेन फीस आपको देनी पड़ेगी और आपको अपनी केवाईसी यानी कि पासपोर्ट या जो भी आईडी होगी वो उनको अपलोड करनी पड़ेगी तभी।
लेकिन लोगों ने इसकी बात का बतंगड़ बना दिया। ये एक ऑप्शनल है, ये ऑप्शन है कि मान लो आपको लगता है कि ऐसा हो सकता है। देखो, हम कभी भी ये चीज़ को एडवाइस नहीं करेंगे कि आप थर्ड पार्टी को क्या इंस्क्रिप्टेड हो, ये जो cryptocurrency की दुनिया या टेक्नोलॉजी की दुनिया में कुछ भी पॉसिबल हो सकता है, कहीं पे भी कुछ भी अगर होता है तो अल्टीमेटली आपका नील बटा सन्नाटा हो सकता है वॉलेट। हम इस चीज़ को एडवाइस नहीं करते हैं, लेकिन कंपनी का ये भी कहना है कि ये एक ऑप्शन है, आप ऐसा करना चाहो, इस ऑप्शन को यूज़ करना चाहो तो कर सकते हो, नहीं करना चाहते तो नॉर्मल hardware wallet की तरह वो काम करेगा, उसके लिए आपको कुछ यहाँ पे नहीं करना है। तो ये आप ऑप्ट कर सकते हो, अगर नहीं करते हो, नॉर्मली रखा हुआ है तो भी कोई टेंशन वाली बात नहीं है, जैसे दूसरे hardware wallet करते हैं वैसे ये यूज़ आप कर सकते हो। तो घबराने की ज़रूरत नहीं है। वन ऑफ द रेप्यूटेड जो है wallets में से आता है। बहुत सारे लोगों ने अपने Ledger को ट्रांसफ़र कर लिया या बहुत सारी वीडियोस को देख के कंफ्यूज हो गए। तो ये सारी चीज़ें आपको क्लियर होनी चाहिए कि एक ऑप्शन उन्होंने दिया है कि आप करना चाहो। कई लोग कहते हैं ना कि यार मेरे को सेफ्टी चाहिए कि मान लो मैं अगर कुछ भी हो जाता है, मैं रिकवरी फ्रेज भूल जाता हूँ तो मेरा क्या होगा। तो घबराने से कुछ नहीं होता, चीज़ों को आपको इन डेप्थ में समझना ज़्यादा बेटर आपके लिए रहता है। और अगर इन सब ऑप्शंस में से देखें तो hardware wallet एक अच्छा ऑप्शन है। अगर आप फिर भी आपको विश्वास नहीं है तो आप ट्रेजर को यहाँ पे ले सकते हो। यही दो कंपनी है hardware wallet की जो सबसे ट्रस्टवर्ती यहाँ कहती हैं और सबसे पुरानी कंपनीज में से एक है। अब यहाँ पे एक और कांड निकल के आ रहा है, आपको बता दूं कि बीच के अंदर जब कोरियर ट्रांजिट होता है, मान लो आपने ऑर्डर करी, ट्रांजिट होता है, तो कई लोग उसके अंदर मैन्युपुलेशन करने लगे हैं, छेड़छाड़ करने लगे हैं ताकि आपके पास आए और जब आपके पास में आए आप उसके अंदर cryptocurrency डालो तो वो उड़ जाए। तो सबसे पहले सील देखो कि सील है कि नहीं है, प्रॉपर कोई छेड़ाछाड़ी तो नहीं हुई है। अगर उसमें भी लगता है तो सबसे बड़ी समझदारी पता है क्या होती है जो करनी चाहिए, पहले उसको टेस्ट करो। टेस्ट कैसे करोगे? मान लो सौ पाँच सौ डॉलर डाल के देख लिया और एक दो महीने के लिए छोड़ दिया उसको। अगर कोई इसके अंदर छेड़ाछाड़ी हुई तो आपका नुकसान इतना ही होगा, आपके लाखों रुपए बच सकते हैं। तो ये सारी चीज़ों को आपको खुद से इनोवेशन करके जो हमारे दिमाग में आता है हम आपको बता रहे हैं, खुद से भी आपको ये सारी चीज़ें करनी पड़ेंगी। अब फटाफट से बात कर लेते हैं हम bitcoin की। सबसे पहले उम्मीद करता हूँ ये चीज़ क्लियर हो गई होगी, तो टेंशन नहीं लेने वाली कोई इसमें बात है। अब बात करते हैं bitcoin की। bitcoin अटका हुआ है और इस टाइम पे इसको 100 जो डेली मूविंग एवरेज है, येलो लाइन आपको दिख रही है, वो एक सपोर्ट है और छब्बीस हज़ार डॉलर इंपॉर्टेंट सपोर्ट है। जब भी यहाँ आए बाउंस बैक करने के पूरे चांसेस रहते हैं, तो एंट्री बनाई जा सकती है। दो पार्ट के अंदर एंट्री देख सकते हो, एक छब्बीस हज़ार डॉलर हमें नहीं लगता इसके नीचे जाएगा, नीचे जाएगा तो हो सकता है शॉर्ट टर्म के लिए जाए, पच्चीस हज़ार डॉलर को टच करे और बाउंस बैक कर जाए, क्योंकि वहाँ तो एक बहुत ही बड़ी सपोर्ट है। ये दो सपोर्ट पे अगर आता है तो लॉन्ग टर्म के लिए भी आपकी होल्डिंग बनाई जा सकती है। अगर रेजिस्टेंस की बात करते हैं, सत्ताईस हज़ार पाँच सौ छः सौ डॉलर अभी रेजिस्टेंस है। अगर इसके ऊपर जाता है तो फिर लगभग अट्ठाईस हज़ार पाँच सौ डॉलर इसको रेजिस्टेंस मिलती है। तो दो लेवल ये शॉर्ट टर्म में, यानी कि हज़ार दो हज़ार डॉलर में आप खेल सकते हो शॉर्ट टर्म के अंदर। और लॉन्ग टर्म के हिसाब से देख रहे हो तो एक रेजिस्टेंस जो है वो है इकतीस हज़ार पाँच सौ, जो कि एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस हमारे हिसाब से है।
और हम इस क्वार्टर में भी अभी भी एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि मई थोड़ा सा, क्योंकि जनवरी फरवरी मार्च की बात करें, अप्रैल सारे तीन चार महीने अच्छे गए, मार्च मई जो है थोड़ा सा ढीला लग रहा है। अगर यहाँ पे ये सस्टेन कर पाता है, हम अभी भी पॉजिटिव हैं इस क्वार्टर के अंदर पैंतीस से चालीस हज़ार डॉलर आपको bitcoin का प्राइस यहाँ पे देखने को मिल सकता है। तो ट्रेडिंग कर रहे हो तो ये लेवल्स पे, और लॉन्ग टर्म की होल्डिंग के लिए देख रहे हो तो ये दो जो एंट्री पॉइंट बताएं वहाँ पे भी एंट्री बनाई जा सकती है। अब हम बात करते हैं <clears throat> हमारे तीन कॉइन की, और उसमें से सबसे पहला कॉइन है लाइट कॉइन। और लाइट कॉइन की हाल्विंग लगभग पिचहत्तर छिहत्तर दिनों के अंदर होने वाली है। और हाल्विंग से पहले हमने एक चीज़ देखी है कि उसके अंदर एक अच्छा खासा ग्रोथ देखने को मिलती है। और bitcoin की हाल्विंग अब जो है अगले साल होनी है अप्रैल मई के अंदर, तो उससे पहले भी हम उम्मीद कर रहे हैं कि एक अच्छा खासा उसके अंदर भी पंप देखने को मिलता है। तभी हम कह रहे हैं कि पैंतीस चालीस हज़ार डॉलर तक देखने को मिल सकता है। लाइट कॉइन की बात करें तो दो लेवल पे यहाँ एंट्री बनाई जा सकती है और दो लेवल पे इसको अभी इंपॉर्टेंट सपोर्ट मिल रही है। इस चीज़ पे नज़र बना के रखिएगा। पहली एंट्री लगभग नब्बे डॉलर के आसपास यहाँ बनाई जा सकती है और दूसरी एंट्री लगभग अस्सी डॉलर के आसपास, यानी कि दो लेवल पे दो सपोर्ट यहाँ मिल रही है, पचास और सौ की यहाँ पर आपको नब्बे पे मिल रही है और दो सौ की मिल रही है लगभग अस्सी के आसपास। तो दो लेवल पे एंट्री बनाई जा सकती है। अगर आपने एंट्री नहीं बनाई है तो पार्ट में इसके अंदर एंट्री बना सकते हो। अगर टारगेट की बात करता हूँ तो एक सौ दस से लेके हमें पूरा पोटेंशियल लगता है कि अगले दो महीने के अंदर एक सौ चालीस डेढ़ सौ डॉलर तक ये देके जा सकता है, यानी कि चालीस से पचास परसेंट का इसके अंदर जो है हमें प्रॉफिट देखने को मिल सकता है। दूसरे कॉइन की बात करें, A G I X A I से बेस्ड कॉइन है। और मैं आपको लाइट कॉइन की एक और इंपॉर्टेंट बात बता दूं कि अगर लाइट कॉइन पंप करता है और जिसकी हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं, हमने देखा है कि ये जो है bitcoin इसके जो है चीज़ों को फॉलो करता है। तो यानी कि अगर लाइट कॉइन ने पंप किया तो समझ लीजिएगा bitcoin भी देर सवेर में आपको पंप करता दिख सकता है। तो ये चीज़ को भी आप लिंक कर सकते हो। अब हम बात करते हैं ए जी आई एक्स की। ए जी आई एक्स के अंदर हमने पंप देखा और जैसा कि हमें उम्मीद थी इसने तीस पैंतीस परसेंट का रिटर्न दिया। ऐसे ही ओशियन भी उसी चीज़ को फॉलो करता है, इतना नहीं टूटा जितना ए जी आई एक्स टूटा था, लेकिन हाँ अगर ये यहाँ पर ज़ीरो पॉइंट थ्री थ्री या ज़ीरो पॉइंट थ्री डॉलर के आसपास मिलता है तो बिल्कुल एंट्री यहाँ बनाई जा सकती है। हम इसके अंदर ज़ीरो पॉइंट फोर से लेकर ज़ीरो पॉइंट फोर फाइव का टारगेट देख रहे हैं। शॉर्ट टर्म में इतना पंप हो सकता है, यानी कि पच्चीस से पचास परसेंट का पोटेंशियल इस कॉइन के अंदर भी आपको हमें शॉर्ट टर्म में दिखता है। इस कॉइन पे भी नज़र बना के रखिएगा। तीसरा कॉइन है, लग हम NKN की बात करते हैं। यहाँ पर ये जो है अपनी दो सौ जो डेली मूविंग एवरेज है उस पर सपोर्ट पर है और वहाँ पे मेंटेन कर रहा है और पूरे चांसेस है यहाँ से ये बाउंस बैक करेगा और शॉर्ट टर्म में दस परसेंट का प्रॉफिट यानी कि ज़ीरो पॉइंट वन वन डॉलर जो है इसके लिए रेजिस्टेंस है। ये तो हमारे लिए कुछ टारगेट नहीं हो, पाँच दस परसेंट का हम इसके अंदर नहीं देख रहे हैं। हम इसके अंदर देख रहे हैं लगभग ये तीस से पैंतीस चालीस परसेंट का रिटर्न देके जा सकता है, यानी कि ज़ीरो पॉइंट थ्री से लेके zero point four five, zero point five one five dollar तक हम इसका टारगेट लेके चल रहे हैं कि ये भी देखे जा सकता है। तो ये तीन कॉइन्स यहाँ पर नज़र बना के रखिएगा। bitcoin यहाँ स्टेबल रहता है या पंप करता है तो ये कॉइन भी आपको फटते दिख सकते हैं। पूरा पोटेंशियल इन कॉइन्स के अंदर है, इस पर भी आप नज़र बना के ज़रूर रखिएगा। बाकी आपके भी कॉइन्स हैं, हमें जो भी लगते हैं हम कवर करने की कोशिश करते हैं। आपने LITECOIN के बारे में पूछा, आपने ओशन के बारे में पूछा, हमने उसको कवर किया। और कॉइन के लिए हमें कमेंट कीजिए, हम उसके बारे में भी आपको बताएंगे और कोशिश करेंगे अगली वीडियो में कवर करने की। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है तो लाइक ज़रूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और हमारी फैमिली का हिस्सा बनना बिल्कुल मत भूलिएगा। नीचे डिस्क्रिप्शन में जो लिंक है उसी से हमें फॉलो कीजिए। बहुत सारे स्कैमर हमारे नाम से स्कैम करने की कोशिश करें, इंस्टाग्राम, ट्विटर, जहां उनको मौका मिलता है। ध्यान रखिएगा, कोई भी हमारे नाम से पैसे मांगता है या हायर रिटर्न की बात करता है तो वो एक स्कैमर है। हमें आपसे पैसे नहीं चाहिए। कोई भी हमारे नाम से मांगता है तो वो स्कैमर है। इस चीज़ को आपने हमेशा ध्यान रखना है। तो दोस्तों अभी के लिए विदा लेता हूँ। खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, कमाते रहिए। आपका दोस्त पंकज। थैंक यू, नमस्कार, धन्यवाद।